नमस्कार दोस्तों, अभी मैं केंद्रीय सचिवालय से राष्ट्रपति भवन के लिए Amrit udyan के लिए आया हूँ और ये आप देख रहे हैं वहाँ से फ्री शटल सेवा के द्वारा और यहाँ गेट नंबर 35 पे उतर के और बहुत लोग ऑटो से आ रहे हैं, गाड़ी से आ रहे हैं। और ये देखिए गेट नंबर 35 ये निकलने का है और उसके ठीक पैरेलल में अंदर जाने का ये गेट है, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। और जो टाइमिंग है 10 बजे से लेके 4 बजे तक आप यहाँ आ सकते हैं। और इसकी रही बुकिंग की बात, तो आप गूगल ऐप पे जाके और राष्ट्रपति का ऐप, राष्ट्रपति भवन का ऐप है, उसको आप डाउनलोड करके और वहाँ से आप अपनी बुकिंग एंट्री के लिए कर सकते हैं। और साथ में आप कैमरा मोबाइल ले जा सकते हैं, कैमरा नहीं ले जा सकते हैं, वीडियोग्राफी का कोई सामान नहीं ले जा सकते हैं, पानी का बोतल और बच्चों, बच्चे अगर साथ में हैं तो उनका दूध वगैरह आप कैरी कर सकते हैं बैग में, लेकिन कोई भी रिकॉर्डिंग का सामान आप नहीं ले जा सकते हैं। ये देखिए अंदर लोग जा रहे हैं, हम भी उनके साथ अंदर गए हैं और ये लोग बाहर भी आ रहे हैं। और अंदर में बहुत सारी चीज़ें हैं। ये देखिए ये क्लॉक रूम भी है, यहाँ पे आप अपना सामान रख सकते हैं स्टिकर लगा के। वो यहाँ पे दिल्ली पुलिस की पूरी व्यवस्था है और अपना सारा सामान आप बड़े अच्छे ढंग से यहाँ पे रख सकते हैं और साथ में वो आपको स्लिप दे देते हैं। घूम के आने के बाद आप अपना सामान वहाँ से उठा सकते हैं। और यह पूरा सिक्योरिटी चेक है। और आप, आप जब अंदर जाएं तो अपना आधार कार्ड ज़रूर रखें, क्योंकि वो आपके टिकट को चेक करेंगे। और ये देखिए बहुत अच्छा सेल्फी पॉइंट यहाँ बना हुआ। और ये देखिए फोटोग्राफी, कितना अच्छा व्यू, यहाँ पर सब लोग फोटोग्राफी कर रहे हैं। बच्चे बहुत ही आनंदित हैं, खुश हैं और सब लोग स्माइल कर रहे हैं। और छुट्टी का दिन भी है आज और यहाँ की उपस्थिति लगातार बढ़ती चली जा रही है, ये आप देख सकते हैं। और ये पूरा मैप बना हुआ है उद्यान का, पूरा उत्सव मनाया जा रहा है यहाँ पे और इसलिए इसका नाम Amrit udyan रखा गया है। और क्योंकि भारत हमारा अमृत काल से गुजर रहा है। ये देखिए बहुत अच्छा, ये कितनी अच्छी ये पेंटिंग के द्वारा ये बनाई गई है, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही सुंदर हाथ से बनाया हुआ ये पेंटिंग। और देखिए स्कूल के बच्चे आ रहे हैं और अंदर से निकल रहे हैं ये, और पूरी पब्लिक आती हुई जाती हुई ये दिख रहा है। और ये देखिए डालिया के फूल, बहुत ही सुंदर, लाजवाब, लोग फोटो खींच रहे हैं।
भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की।
और हम लोग आगे बढ़ते हुए आप देख रहे हैं ये पूरा अच्छा डेकोरेटिव ये प्लांट को माउंटेड में फ्लावर पॉट के साथ लगाया हुआ। ये राष्ट्रपति भवन में का यहाँ पे देखिए इनके अंदर में चिड़ियों के लिए, बहुत सारे चिड़ियों के लिए यहाँ पर वो केज बनाई गई हैं और ये सारे चिड़ियों के बारे में यहाँ पे बताया गया है। विभिन्न विभिन्न प्रकार की ये चिड़ियें जो कि राष्ट्रपति भवन के अंदर में इनके लिए स्पेशल पूरा एयरी बनाया गया है जहाँ पे ये सारे चिड़ियाँ रहती हैं। और राष्ट्रपति भवन के द्वारा जो Amrit udyan का जो जो भी मेंटेनेंस होता है गार्डनर के द्वारा, इसके एक्सपर्ट लोग ये सारे बर्ड का यहाँ पर पूरी तरह से ख्याल रखते हैं। और ये आप ज़रूर आएँ और ये बर्ड के बारे में देखें और पढ़ें, बच्चों को भी बताएं। ये बहुत ही सुंदर है, बहुत ही लाजवाब है और काबिल तारीफ़ है। और यहाँ पे ये घुसते ही आपको गेट के पास ये पूरा ये चिड़ियों के बारे में तरह तरह की चिड़ियाँ, ब्लू थ्रोट, हुदहुद, कॉमन हुपी, बहुत सारी चिड़ियाँ हैं। ये देखिए इंडियन रोलर, कितनी अच्छी खूबसूरत चिड़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही लाजवाब। ये स्पॉटेड डॉव, ये एक लाइन से ये चिड़ियों के बारे में बताया गया है। इसलिए अगर आप आते हैं, बच्चों के साथ आते हैं, तो बच्चों को ज़रूर ये चीज़ को दिखाएं और बताएं कि देखो ये हमारे इस Amrit udyan में चिड़ियों के लिए भी बहुत ही अच्छा एक पोर्शन रखा गया है। वो चिड़िया यहाँ पे रहती हैं और जो जो चिड़िया यहाँ रहती हैं उनके बारे में पूरा फुल डिस्क्रिप्शन, पूरी जानकारी यहाँ पे दी गई है इस स्टैंड के द्वारा। इस स्टैंड के ऊपर उनका ये फोटोग्राफ्स बना हुआ और उनका पूरा डिस्क्रिप्शन, विवरण दिया हुआ है। और उस विवरण से, और ये देखिए ये चिड़िया बोल रही है, बहुत ही अच्छा, लाजवाब। और ये पूरा स्पीकर लगा हुआ है। अब हम धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं और ये देखिए, ये देखिए फ्लावर के डिज़ाइन से ये बटरफ्लाई बना हुआ, कितना लाजवाब। ये गार्डनर का कमाल है, इतने अच्छे से पॉट को उन्होंने डेकोरेशन करके और बटरफ्लाई बना के, जो बटरफ्लाई के, के जो विंग्स हैं कलरफुल हैं। ये देखिए राष्ट्रपति भवन का ये म्यूजिकल गार्डन, ये कितना लाजवाब, ये देख सकते हैं आप, इतना बढ़िया पानी का ये फव्वारा और पूरा म्यूजिकल अंदाज में ये डांस करता हुआ। अब आप देखिए ये सब हम लोग धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं, ये सब लोग। और अब अंदर की तरफ देखिए, ये राष्ट्रपति भवन का ये व्यू अंदर से, और ये Amrit udyan कितना लाजवाब, कितना शानदार, और कितने ये करीबन साढ़े तीन सौ एकड़ में ये राष्ट्रपति भवन फैला हुआ है। और आप देख सकते हो यहाँ पे वार्निंग भी लगी है, कृपया फूल ना तोड़ें, और पूरी सिक्योरिटी का अरेंजमेंट है। बहुत ही लाजवाब, बहुत ही सुंदर। और आप देख सकते हैं ये अशोक के पेड़ और इतनी अच्छी ग्रीनरी मेंटेन की गई है यहाँ पे। और ये साल में एक बार ही खुलता है, दो फरवरी को खुलता है और इकतीस मार्च को ये बंद हो जाता है। और इसमें हर तरह स्कूल के बच्चे, दिव्यांग बच्चे, अनाथालय के बच्चे, आर्मी के लोग, सारे लोग यहाँ घूमने आते हैं। और आपको ये बता दूं कि अभी तक आज की तारीख तक पचास हज़ार बुकिंग हो चुकी है इस Amrit udyan park में अंदर आने के लिए। लोग बहुत बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। ये देखिए आप, ये कितना सुंदर ये फव्वारा, देखिए कितना अच्छा पानी ये गिरता हुआ, और सब लोग फ़ोटो इसका लेते हुए। और ये आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर लाजवाब, लोग फ़ोटो मना करने के बावजूद भी अंदर बच्चे घुस जा रहे हैं, बच्चे भी घुस रहे हैं, उनकी मम्मी भी घुस जा रही हैं। देखिए कितना अच्छा ये फव्वारा, बहुत ही बढ़िया, लाजवाब, बहुत ही दर्शनीय, आँख को बहुत ही कैची लगता है, बहुत अच्छा लगता है। और ये भी लगता है कि आप कितने सुनहरे वातावरण के अंदर घूम रहे हैं, बिल्कुल पॉल्यूशन फ्री, और पानी की झमझम आवाज़ फंटाउंटेन की आ रही है, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ तरह तरह के गुलाब भी हैं और इनके नाम भी बड़े सुंदर सुंदर हैं, आइए ज़रूर देखिए। और यहाँ दो सौ पच्चीस साल पुराना एक शीशम का पेड़ भी है, उसकी भी कथा ज़रूर सुनिए आके। और जिस जिसको भी पूछेंगे आप वो आपको उस पेड़ के बारे में बताएगा। और उस पेड़ को ज़रूर देखें आप, बहुत ही पुराना। और यहाँ पर बरगद के पेड़ भी बहुत ही लाजवाब हैं, पुराने हैं। और ये आप देख सकते हैं, ये पीतल के पॉट में कितना अच्छा डेकोरेशन के साथ ये फ्लावर रखा हुआ है। दोनों तरफ दो पीतल के बॉल्स बड़े-बड़े, और उसमें ये फ्लावर डेकोरेट करके गार्डनर ने सजाया हुआ है, बहुत ही लाजवाब। ये देखिए, ये मैरीगोल्ड का बनाया हुआ इस लॉन के ऊपर।
बहुत ही अच्छा मैट है ये, बहुत ही सुंदर, लाजवाब। आप देख सकते हैं जैसे लगता है कि कश्मीर के कलाकार के द्वारा यह बनाया हुआ मैट। ये देखिए कितना बढ़िया, खूबसूरत, लाजवाब। सब लोग घूम रहे हैं, हंस रहे हैं। ये स्कूल के बच्चे लाइन में अपना पूरा क्यू मेंटेन किए हुए, कोई बच्चा छूट ना जाए। और ये देखिए यहाँ कैकेटस, यहाँ आपको पता है कैकेटस के 300 वैरायटीज़ यहाँ पे हैं। जो कैकेटस के शौकीन लोग हैं वो ज़रूर इसको देखें, समझें और जानकारी प्राप्त करें। बहुत ही बढ़िया। और ये देखिए ये टाइमर, इसमें ये पता लग रहा है कि अभी तक कितने लोग अंदर आए हैं। यहाँ पे डिस्प्ले कैमरे के अंदर दिख नहीं रहा है ठीक से, लेकिन जब आप जाएंगे तब आप देखेंगे तो बहुत ही सुंदर पता लगेगा कि ये कैसा डिस्प्ले वॉच है। और लगातार जैसे जैसे आदमी इसके अंदर आते हैं डिस्प्ले वॉच अपडेट होता रहता है, क्योंकि ये कनेक्टेड है टाइमर के साथ। और अब हम घुस गए हैं ये रोज़ गार्डन में। देखिए ये तरह तरह के रोजेज़ हैं, अभी ब्लूमिंग में है, कुछ ब्लूम कर गए हैं, खिल गए हैं, कुछ बर्ड्स हैं। तो ये जब मिड फरवरी या जब आएगा तब ये गार्डन और भी चहचहाएगा फ्लावर से। अभी ये फ्लावर तैयार हो रहे हैं, बहुत ही सुंदर हैं। ये देखिए कैसे फ्लावर पॉट को हैंग किया गया है और लोग बड़े खूबसूरती से, सरिता जी भी डांस कर रही हैं फ्लावर देख के। बहुत ही बढ़िया, खूबसूरत, लाजवाब। ये रोज एकदम मुस्कुराते हुए जितने लोग आ रहे हैं सबका ये स्वागत कर रहे हैं हंसते हुए। ये वाइट कलर के रोज़ देख सकते हैं आप, बहुत ही सुंदर, लाजवाब है ये। और सब लोग, जितने लोग आए हैं सब लोग इसकी खूबसूरती को निहारते हुए, सब लोग फोटो लेते हुए और घूमते हुए, यह आप देख सकते हैं कितना बढ़िया। ये देखिए वाइट कलर का फ्लावर पॉट, सब लोग इसको देख रहे हैं और धीरे-धीरे आगे बढ़ते हुए बहुत ही सुंदर, लाजवाब। ये देखिए कलरफुल फ्लावर, बहुत ही बढ़िया, सुंदर, सब लोग देख रहे हैं। ये देखिए सरिता जी ने बड़ा अच्छा ये पॉट चुना है, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही खूबसूरत। धीरे धीरे हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। बच्चे लोग काफ़ी खुश हो रहे हैं फ्लावर देख के। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही लाजवाब। धीरे धीरे देखिए ये कितना अच्छा फ्लावर, बहुत ही बढ़िया।
बहुत ही सुंदर। ये देखिए कश्मीर से आए हैं और इन्होंने देख के बड़ा ही इनको अच्छा लगा और इन्होंने बताया कि कश्मीर में भी निसात बाग और शालीमार बाग में भी अच्छे अच्छे रोज़ेस लगाए जाते हैं, लेकिन यहाँ के रोज़ की ये काफ़ी बड़ाई कर रहे हैं और कह रहे हैं कि सचमुच यहाँ पर जो ये Amrit udyan है लाजवाब है। अब ये देखिए हम लोग धीरे धीरे रोज़ गार्डन से आगे बढ़ते हुए और काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट ये रोज़ेज़ हैं, बहुत ही सुंदर लाजवाब। ये देखिए अब ये सीजनल फ्लावर्स पे आ गए हैं। ये देखिए येलो कलर का कितना खूबसूरत प्लांट, ये भी देखिए, ये सब बहुत ही बढ़िया, ये सब सीजनल फ्लावर्स हैं, लाजवाब हैं, बहुत ही बढ़िया खूबसूरत नज़ारा। और ये देखिए ये पीले रंग का गुलाब, बिल्कुल पीला, बसंत का आगमन जिसको लोग कहते हैं कि बसंत ऋतु में सब लोग पीले पीले ड्रेस पहनते हैं, तो ये गुलाब भी उसी को इंडिकेट करता हुआ कि देखो भाई अब बसंत ऋतु आ रही है, सब लोग। और ये देखिए ये गुलाब कितना खूबसूरत, बिल्कुल लगता है जैसे कि किसी ने इस सफ़ेद गुलाब के ऊपर लाल रंग का कलर छिड़क दिया है। ये देखिए कितना बढ़िया फ्लावर, ये बहुत ही अच्छे फ्लावर्स, ये सारे सीजनल फ्लावर्स हैं, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही लाजवाब, देख सकते हैं आप। ये ये देखिए कितना बढ़िया पिटूनियाज की ये सारे वैरायटीज़ हैं और अलग-अलग वैरायटीज़ भी हैं। ये देखिए आप कितने अच्छे कलरफुल, बहुत ही सुंदर, बहुत ही भव्य, और लगता है जैसे कि गरिमा में ढंग से इनको सजाया गया है। क्या लाजवाब लग रहा है। इसलिए दोस्तों ज़रूर आइए और ये उद्यान जो अपना Amrit udyan है उसको देखिए कि देखिए कितना अच्छा ये फ्लावर मुस्कुराता हुआ और बुलाता हुआ कि आओ मुझे देखो कि मैं कितनी मेरे अंदर खूबसूरती है, उसको ज़रूर आके देखो। बहुत ही बढ़िया, अरे क्या कहने हैं Amrit udyan के, बहुत ही सुंदर लाजवाब हैं ये। और ये 2 फरवरी से 31 मार्च तक ज़रूर समय निकालिए, आइए देखिए और ऐप से अपने टिकट को डाउनलोड कर लीजिए, साथ में अपना आधार कार्ड रखिए और जो मोबाइल में टिकट आए वही टिकट दिखा के आप अंदर आ जाएंगे। बहुत ही सुंदर लाजवाब फ्री एंट्री है, कोई चार्जेस नहीं है। बस आप अपना इनरोलमेंट ज़रूर ऐप पे कर लें। और देखिए कितने अच्छे फ्लावर्स, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही बढ़िया लाजवाब पिंक कलर का ये फ्लावर कितना खूबसूरती के साथ खिलखिलाता हुआ, लहलहाता हुआ और बहुत ही सुंदर, आंखों को बड़ा ठंडाई शीतला शीतलापन देता हुआ, बहुत ही अच्छा, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही सुंदर। और सरिता जी भी काफ़ी खुश हो गई हैं देख के। और देखिए मैं भी बता रहा हूँ, ये भोजन का आनंद लेना है फूड कोर्ट का। ये इंडियन टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के द्वारा आईटीडीसी का ये व्यवस्था अंदर में खाने के लिए, और ये पूरा रेट लिस्ट लगा हुआ है। और हम लोग भी जा रहे हैं, लंच टाइम है और इस लंच टाइम में आ, कुछ खाया जाए Amrit udyan में। ये देखिए सेल्फी स्टैंड पे हम लोग भी अपना फ़ोटो ले रहे हैं। और ये देखिए ये बहुत अच्छा पूरा खाने का इंतज़ाम और ये तरह तरह की चीज़ें, ये अच्छा छोले के साथ मिल रहा है, ये बहुत ही बढ़िया। और ये देखिए खाना खाने के बाद अब हम लोग निकल रहे हैं। कितनी अच्छी रंगोली बनी हुई है, साथ में डालियाज के फूल और ये पिटोनियाज, बहुत ही बढ़िया।